अगनीपत योचना के खिलाफ पंजाब में विरोध तेज होने के असार है राज्य सरकार योचना के खिलाफ प्रस्ताव लाने की तैयारी कर रही है इतना ही नहीं मुख्यमंत्रे भगवतमान ने राज सरकारों से अगनी पत्थ के खिलाफ लामद होने के लिए भी कहा है पंजाब विधानसभा में जारी बजट सत्र के दोरान नई योचना पर चर्चा हुई विपक्ष ने भी इसका समर्थन किया है विधानसभा में मान ने कहा भाश्वा नेता दावा कर रहे हैं कि अगर आप समझ सकें तो ये बहतर लगेगा क्या उनके पास ही समझाने की शमता है क्या हम समझदार नहीं है जो कानून आम आदमी को समझना आए उन्हें बनाना ही नहीं चाहिए देश की हर विधानसभा में अगनी पत के खिलाब प्रस्ताव पारित के जाने चाहिए उन्होंने कहा जब मैं सोस्ता हूँ की एक सत्रा वर्षे भरती होगा और एक्के साल की उमर में वापस आएगा तो उसकी शादी भी नहीं होई होगी उसे पूर्व सैनिक के तोर पर मानिता भी नहीं मिलेगी चर्चा के दोरान विपक्ष चेनाथ प्रताप सिंग भाजवा ने कहा कि रक्षा बलू में पहले पंजाब के 20 पीस युवाओं की भरती होती थी उन्होंने कहा कि इसके बाद इसे जन्संक्या के अधार पर किया और राज से 7.8 पीस दी भरती हुई कॉंगरस नेता ने कहा अगनीपत योजना से ये कम होकर 2.3 प्रतिशत पर आ जाएगी हमें इसका विरोध करने के लिए सेयुक्त प्रस्तावलाना चाहिए पश्यमंगाल के मुक्यमंत्री मम्तब इनरजी ने भी लगातार अगनीपत योजना पर सवाल उठा रही मंगलवार को ही उन्होंने इस योजना को कच्छड़ई का डिबबा बताया था साथी चार साल बाद सेयनिकों को नौकरी देने से इंकार किया था मंगलवार को एक कारेकरम के दोरान सीएम बेनरजी ने कहा मुझे एक पत्र मिला है जिसमें उन्होंने राज्य सरकार सेयनि वीरो को चार साल के बाद नौकरी देने की अपील की वो चाहते हैं कि मैं भाज़फा कारेकरताओं को नौकरी दूँ हमें ऐसा क्यों करना चाहिए पहली प्राथमिक्ता प्रदेश के युवाओं को दिखाएगी मेरे तुम पास एक लेटर आया ओ लेटर में लिखा जो चार बरोस में काम करेंगे लो उसका बाद हमारा डाटा बैंक का प्राग दीजिए और आप स्टेट कार में उसको नक्री दे दीजिए समझिए हम उसको भीजेपी का वार्कर को हम नक्री दे देंगे हमारा नक्री देने के कोई यत्रा जही है अगर हमारा नक्री है तो हमारा स्टेट का लर्गा पौन देगा हमारा स्टेट का लोगां का हम चरूर देंगे जो भी अमारा चरूर जाए कारून मानते